श्री गणेशाय नमो नमः। मित्रों, anokha sangam चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं पंचांग के विषय में। आज के पंचांग में तिथि, वार, नक्षत्र, योग और करण की विस्तृत जानकारी के साथ साथ आज का शुभ समय, अभिजीत मुहूर्त, अशुभ समय, राहुकाल, आज के दिन और रात का चौघड़िया और आने वाले दिनों के व्रत और त्योहारों के बारे में पूरी पूरी जानकारी दी जाती है। आइए जानते हैं आज का शुभ पंचांग। पंचांग से पहले आज का सुविचार, एक लालची आदमी को वस्तु भेंट कर संतुष्ट करें, एक कठोर आदमी को हाथ जोड़कर संतुष्ट करें, एक मूर्ख इंसान को सम्मान देकर संतुष्ट करें और एक विद्वान व्यक्ति को सच बोलकर संतुष्ट करें। आज की तारीख 13 अक्टूबर 2023, आज का वार शुक्रवार। आज अश्विनी माह का चौदहवां दिवस है और कृष्ण पक्ष। कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि नौ बजकर पचास मिनट रात्रि तक रहने वाली है। तदुपरांत अमावस्या तिथि प्रारंभ हो जाएगी। 13 अक्टूबर 2023 के सूर्योदय का समय है छह बजकर बीस मिनट सुबह। सूर्यास्त का समय रहेगा पांच बजकर चौवन मिनट शाम को। आज चंद्रोदय का समय है पांच बजकर छियालीस मिनट अगले दिन सुबह पर और चंद्रास्त पांच बजकर सोलह मिनट शाम को होगा। आज चंद्रमा कन्या राशि में विराजमान है। आज सूर्य भी कन्या राशि में विराजमान है। आज का सूर्य नक्षत्र चित्रा नक्षत्र है। आज चंद्रमा उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र में दो बजकर ग्यारह मिनट दोपहर तक रहने वाले हैं। तदुपरांत चंद्रमा हस्त नक्षत्र में आ जाएंगे। जिन व्यक्तियों के नाम अक्षर टे, टो, पा और पी से शुरू होते हैं, ऐसे लोग होते हैं उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र वाले। इनकी राशि का पहला एक चरण सिंह राशि का, अंतिम तीन चरण कन्या राशि के होते हैं। राशि स्वामी पहला एक चरण सूर्य का, अंतिम तीन चरण बुध के होते हैं। तत्व की बात करें तो पहला एक चरण अग्नि तत्व, अंतिम तीन चरण पृथ्वी तत्व के होते हैं। गण इनका रहता है मनुष्य का, नाड़ी आदि, नक्षत्र देवता अर्यमा और स्वभाव से ध्रुव होते हैं। आज का पहला कर्ण विष्टि आठ बजकर चौवन मिनट सुबह तक रहने वाला है। आज का दूसरा कर्ण शकुनी नौ बजकर पचास मिनट रात्रि तक रहेगा।
आने वाले व्रत और त्योहारों की सूची में तेरह तारीख शुक्रवार आज चतुर्दशी तिथि श्राद्ध है। चौदह तारीख शनिवार को सर्वपितृ अमावस्या श्राद्ध सूर्य ग्रहण जो कि वलयाकार होने वाला है और इसके साथ ही साथ दर्श अमावस्या भी है। पंद्रह तारीख रविवार को महाराजा अग्रसेन जयंती और नवरात्रि प्रारंभ हो जाएगी। घट स्थापना भी आज ही की जाएगी। सोलह तारीख सोमवार को चंद्र दर्शन होने वाले हैं। आज का योग ब्रह्म दस बजकर छह मिनट सुबह तक रहेगा। इसके बाद इंद्र योग प्रारंभ हो जाएगा। दिशाशूल की बात करें तो आज पश्चिम दिशा में दिशाशूल है। किसी खास कार्य के लिए आज के दिन पश्चिम दिशा में यात्रा न करें। बहुत ही आवश्यक होने पर दही, शक्कर, जौ और राई इन वस्तुओं का सेवन करें, फिर अपनी यात्रा प्रारंभ करेंगे तो आपकी यात्रा सफल हो सकती है। दिशाशूल का प्रभाव भी कुछ हद तक कम हो सकता है। आइए जानते हैं ब्रह्म योग के बारे में। यदि कोई शांतिदायक कार्य करना हो तो यह योग अति उत्तम है और यदि किसी का झगड़ा इत्यादि सुलझाना हो तो भी यह योग आपको सफलता प्रदान करता है। ब्रह्म योग में पैदा हुए लोग बहादुर और साहसिक कार्य करने वाले होते हैं। ऐसे लोग आध्यात्मिक पुस्तकों में रुचि रखने वाले धार्मिक स्वभाव के होते हैं। ऐसे लोग पवित्र शिक्षाओं और धार्मिक शास्त्रों में विश्वास रखते हैं। आज का शुभ समय, आज का अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बजकर चवालीस मिनट से बारह बजकर इकतीस मिनट दोपहर तक रहेगा। आज विजय मुहूर्त का समय दो बजकर तीन मिनट दोपहर से दो बजकर पचास मिनट तक रहने वाला है। ब्रह्म मुहूर्त की बात करें तो चार बजकर इकतालीस मिनट सुबह से पांच बजकर तीस मिनट सुबह तक ब्रह्म मुहूर्त है। आज का अशुभ समय, आज का राहु काल दस बजकर चालीस मिनट सुबह से बारह बजकर सात मिनट दोपहर तक रहने वाला है। यमगंड काल का समय तीन बजकर एक मिनट दोपहर से चार बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। मित्रों, राहु काल और यमगंड काल दोनों ही अशुभ समय है, इसलिए इन समय के दौरान किसी भी प्रकार के शुभ कार्य, मांगलिक कार्य और नए कार्य प्रारंभ ना करें, अन्यथा कोई विघ्न आ सकता है। आइए जानते हैं आज के दिन का चौघड़िया। आज चर समय छह बजकर उन्नीस मिनट सुबह से सात बजकर सैतालीस मिनट तक रहेगा। लाभ समय सात बजकर सैतालीस मिनट सुबह से नौ बजकर चौदह मिनट तक रहने वाला है। अमृत समय नौ बजकर चौदह मिनट सुबह से दस बजकर चालीस मिनट तक होगा और शुभ समय बारह बजकर आठ मिनट दोपहर से एक बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा। चर समय की बात करें, चार बजकर तीस मिनट शाम से पांच बजकर पचपन मिनट तक चर समय रहेगा।
आज रात्रि के चौघड़िए में लाभ समय नौ बजकर एक मिनट शाम से दस बजकर चौंतीस मिनट रात्रि तक होगा। शुभ समय बारह बजकर सात मिनट मध्य रात्रि से एक बजकर इकतालीस मिनट अगले दिन सुबह तक रहेगा। अमृत समय एक बजकर इकतालीस मिनट अगले दिन सुबह से तीन बजकर चौदह मिनट तक रहने वाला है। चर समय अर्थात सामान्य समय तीन बजकर चौदह मिनट अगले दिन सुबह से चार बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। मित्रों, ये था आज का शुभ पंचांग। आज बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नए अपडेट के साथ। तब तक देखते रहें anokha sangam का पंचांग और इसे अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। कमेंट में लिखें जय माता दी। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।